हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल इन्वेस्ट फॉरएवर में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। देखिए, यहाँ पर आपने एक टर्म जरूर सुना होगा जिसका नाम है फैंग। ओके, फैंग मीन्स यहाँ पर जो अमेरिकन बाजार के फाइव दिग्गज company Facebook, Amazon, Apple, Netflix and Alphabet, ये पांच दिग्गज कंपनियां हुआ करती थी और इनकी जो जिस तरीके से धुलाई चल रही है तो लोग कह रहे हैं इनका जमाना चला गया। और इसका हमारे INDIAN MARKET से क्या ताल्लुक है उससे रिलेटेड मैं बातें करने वाला हूँ, तो इस चीज वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो हम बात करें फैंग की, तो मैं एक एक करके आपको सारी चीजें दिखाना। सबसे पहले NETFLIX 698 लगभग 700 के आसपास का इसने हाई बनाया, ओके, और लगभग शेयर अभी भी 300 के आसपास, 300 डॉलर के आसपास ये चलता हुआ नजर आ रहा है। इसके बाद हम बात करते हैं ALPHABET की। ओके, ये भी क्या है, ये भी एक नैस्डैक का एक स्टॉक्स है। लगभग इसने 151 का हाई लगाया था और ये अभी कितने पे 91 पे चल रहा है और अभी भी सीधे गिरता हुआ नजर आ रहा है। तो इस चीज के बारे में ही बताना चाहता हूँ कि इनके स्टॉक्स अभी भी यहाँ पर गिरते हुए नजर आते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देखते हैं मेटा, META PLATFORM क्या है, Facebook, राइट। तो यहाँ पर देखिए 381, इनकी जो 2022 में यहाँ पर 1 ट्रिलियन डॉलर की कंपनी हुआ करती थी। यहाँ पर ये कंपनी कितने पे थी, ये कंपनी यहाँ पर 300 समथिंग मिलियन डॉलर की कंपनी थी और अभी आज की डेट में यहाँ पर दोबारा यहाँ पर उससे भी कम हो गए, 300 डॉलर की, अ, 300 डॉलर के आसपास की ये कंपनी रह गई है। तो यहाँ पर देखिए कितनी ज़्यादा इनकी मार्केट कैप गिरी है। तो इस चीज़ से हमें यहाँ पर, अ, ये देखिए, ये देखिए एज वेल एज हम एक और चीज़ देखेंगे, AMAZON. AMAZON आपको पता है दिग्गज कंपनी, ओके, 187 से कितने पे चल रही है, 97। इसके अलावा लास्ट बट नॉट लीस्ट एक और एप्पल। एप्पल तो चलो आगे चल के ल-, अ, बहुत कुछ करता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी अभी भी 144 पे चल रहा है और 182। तो यहाँ पर ये सारी की सारी क्या है, दिग्गज कंपनी अमेरिका की, ओके, फैंग के नाम से जाना जाता था। अब क्या हो गया है, अब इनका जमाना एक तरीके से जाता हुआ नजर आ रहा है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे, ये मेरे फेवरेट, अ, यहाँ पर एक ऑथर ट्रेडर है मार्क MINERVINI, इनसे मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। ओके, तो यहाँ पर चाहे तो आप इन्हें फॉलो भी कर सकते हैं। 1950 में यूरोपियन स्टॉक्स चला करते थे, 1960 में निफ्टी 50, 1970s में अमे-, अ, इमर्जिंग मार्केट कमोडिटीज, 1980s, अ, की बात करें जापानीज स्टॉक्स, 1990s में अमेरिकन टेक, 2000 में इमर्जिंग, अ, इमर्जिंग मार्केट कमोडिटीज और 2010 में अमेरिकन मेगा कैप्स। यहाँ पर ये चला करते थे। Mega caps means what? Mega caps means, अ, ये फैंग, जो ये जिस तरीके से इन्होंने यहाँ पर वेल्थ बनाई थी। आप देखेंगे इनकी 10 साल का यहाँ पर स्टॉक्स, तो यहाँ पर आपको पता चलेगा 10 साल में इन्होंने बहुत वेल्थ यहाँ पर क्रिएट करके दिया लोगों की, लोगों को अरबों और खरबों रुपए वॉरेन बफेट सर ने इन्हीं में यहाँ पर पैसे लगा लगा के अच्छे खासे पैसे बनाए हैं। तो यहाँ पर मैसिव, मैसिव जिसे कहते हैं ना, मैसिव यहाँ पर, वेल्थ क्रिएट होती हुई दिखाई दी है। बट यहाँ पर इन्होंने एक कोट लिखा है कि themes the lead in one decade don't lead the next. तो यहाँ पर जो थीम एक दशक तक चलती आ रही है तो इसका मतलब ये नहीं है वो आगे भी यहाँ पर लीड करती हुई नजर आएगी। Mega caps and FAANGs best days are behind. तो उनके जो फैंग्स, ये जो फैंग्स है, जितने भी स्टॉक्स मैंने आपको पांच स्टॉक्स बताए थे, इनके दिन बीत चुके हैं। Many of the new leaders will be name you ever heard. Okay, और अब नए ऐसी ऐसी कंपनीज आती हुई दिखाई देगी, ऐसे ऐसे लीडर आते हुए दिखाई देंगे जो यहाँ पर आगे की तरफ भागते हुए नजर आ सकते हैं। सो, यहाँ पर क्या कह रहे हैं, stocks you already know you you will miss many of the best future leaders. तो यहाँ पर बात की जा रही है कि आप ऐसे ऐसे स्टॉक्स ढूंढिए जो यहाँ पर आगे की जर्नी अगले दस साल यहाँ पर तय करेंगे, और consider small cap and mid cap stocks. तो इसलिए मैं आपको बार बार कहता हूँ जितने भी बड़े बड़े लोग हैं, चाहे यहाँ पर अशोक कचोलिया सर, सॉरी आशीष कचोलिया सर की देख लीजिए, या विजय केडिया सर की देख लीजिए, मुकुल महावीर अग्रवाल सर की देख लीजिए, किसी का भी पोर्टफोलियो उठा के देख लीजिए, सबके पास क्या है, SMALL CAP, MIDCAP. तो यही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि निफ्टी फिफ्टी कभी अगर ऐसा हुआ तो निफ्टी फिफ्टी के जो स्टॉक्स है यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रहा है कि स्ट्रेंथ है, स्ट्रेंथ है, देखिए ये इतना पैसा बना के नहीं देंगे। और कभी अगर इनकी भी हालत ऐसी कोई कंपनीज निकल के आई कि जो इनसे आगे निकल सकती है, और ऑब्वियस सी बात है हर एक ये जो जो एनवायरनमेंट है या कहा जाए टाइम है, ओके, ये हमेशा चेंज होता रहता है, तो कोई ना कोई ऊपर आता रहता है, कोई ना कोई नीचे जाता रहता है। तो इनका जमाना कब चला जाएगा और कब आ जाएगा किसी और का जमाना यहाँ पर आता रह, आता जाएगा, वो हम यहाँ पर देख भी चुके हैं किस तरीके से अडानी सर यहाँ पर आगे की तरफ आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसे हमें स्टॉक्सों की तरफ क्या करना है, ध्यान देना है। हमें यहाँ पर क्या देना है, हमें निफ्टी के जो SMALL CAP और MIDCAP STOCKS है, ऐसे ऐसे स्टॉक्स को हमें क्या करना है, हमें SMALL CAP STOCKS को क्या करना है, ढूंढना है। हमें जब हम यहाँ पर इस तरीके से SMALL CAP STOCKS को ढूंढेंगे, उनके ऊपर रिसर्च करेंगे, तो आपको पता चलेगी कि एक से बढ़कर एक यहाँ पर स्टॉक्स है जो आपको एक मल्टी बैगर रिटर्न यहाँ पर आने वाले फ्यूचर में देते हुए नजर आ सकते हैं। तो इन पे स्टडी करना शुरू करें। ओके, चीजें मैं सिखाता रहता हूँ, चीजें मैं बताता रहता हूँ, आप केवल सिंपली इन स्टॉक्स के पीछे पड़ के या इन स्टॉक्स पे डिपेंडेंट रह के मत रहिए, क्योंकि मैं देखता हूँ बहुत सारे लोग केवल यही बताते हैं आईसीआईसीआई में इन्वेस्ट कर लो, इन्फोसिस में कर लो, ओके, एक्सिस में कर लो। देखिए ये तो है ही है, इनमें तो चलो कभी भी आप कर लोगे, ये सबको पता है, बट इनके अलावा कुछ ऐसी कंपनीज है जहां पर आप अच्छा खासा पैसा यहाँ पर बनाते हुए नजर आ, आते हुए दिखाई दोगे। आप यहाँ पर देखिए सुनील हेल्थ केयर हमने बताया था, क्या यहाँ पर पैसे बनते हुए दिखाई दिए। हमने यहाँ पर आ, मेडिको रेमेडीज बताया था, यहाँ पर देखिए आज भी अपर सर्किट लगते हुए नजर आ रहे हैं। इस शेयर ने किस तरीके से यहाँ पर मैसिव वेल्थ क्रिएट करी है और वो भी कुछ टाइम के अंदर अंदर। तो ऐसे स्टॉक्स को छोड़ो मत, ऐसी अपॉर्चुनिटी को मत छोड़ो। यहाँ पर बहुत सारी मार्केट में अपॉर्चुनिटी है, ढूंढते रहो, सर्च करते रहो और किस तरीके से रिसर्च करनी है, किस तरीके से आपको बचना है, तो उसके लिए हमने एक कोर्स लॉन्च किया है। जहाँ पर देख लीजिए टेक्निकल और रिसर्च का और फंडामेंटल का, यहाँ पर जब ये तीनों के तीनों मिल जाएंगे तो याद रखिए एक ऐसा यहाँ पर आपकी स्टडी, आपका बेस तैयार होता हुआ नजर आएगा। आपको पता चलेगा कि स्टेज वन क्या होती है, स्टेज टू क्या होती है, स्टेज थ्री क्या होती है, स्टेज फोर क्या होती है और किस स्टेज में आपको पैसा लगाना चाहिए। तो यहाँ पर जब आपको पता चलेगी चार स्टेजों के बारे में, तब यहाँ पैसा बनेगा। पूरा कोर्स वो भी फिफ्टीन थाउजेंड में वन ऑन वन यहाँ पर सिखाऊंगा, एंड तक सिखाऊंगा, अच्छे तरीके से यहाँ पर आपको बताता हुआ नजर आऊंगा। ऑनलाइन नोट्स स्ट्रेटेजी हम यूज करते हैं, ओके, सब कुछ। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, यहाँ पर कॉन्टेक्ट करिए, कॉन्टेक्ट करके इस कोर्स के बारे में जान लीजिए और यहाँ पर सीख लीजिए technical to basics to advance चीजें यहाँ पर अपने आप समझ में आ जाएगी। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, सिंपली एक चीज बतानी थी कि यहाँ पर किस तरीके से जमाना यहाँ पर चेंज होता हुआ नजर आ रहा है, वर्ल्ड यहाँ पर चेंज होता हुआ नजर आ रहा है। और जब वर्ल्ड चेंज हो रहा है, ओके, तो हमें बड़े-बड़े लोग जो हम, जिन्हें हम फॉलो करते हैं, जो हमारे आइडल है, तो उन्हें हमें फॉलो करना है। और जब ये कह रहे हैं SMALL CAP MIDCAP को कंसीडर करना है, तो SMALL CAP MIDCAP को कंसीडर करते हैं ना, इसलिए हम यहाँ पर आप मेरी वीडियोस देखोगे तो मैं लगातार क्या दिखा रहा हूँ, SMALL CAP MIDCAP, मेरी कोई भी ऐसा स्टॉक्स नहीं रहेगा जो मैं आपको लार्ज कैप या फिर मैंने आपको ऐसा ही कोई स्टॉक्स यहाँ पर बता दिया। सारे के सारे आपको SMALL CAP और MIDCAP back to back यहाँ पर वीडियोस बना बना के दे रहा हूँ, समझा के दे रहा हूँ कि किस तरीके से आप यहाँ पर पैसा कमा सकते हो। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि उन्हें यहाँ पर चीज़ें समझ में आए, वो इन्वेस्ट करें SMALL CAP MIDCAP में, ना कि यहाँ पर लार्ज कैप के चक्कर में रह के यहाँ पर बस थोड़ा सा पैसा कमा के रह जाए। यहाँ पर लार्ज मिड कैप और SMALL CAP में बहुत पोटेंशियल है, बहुत पैसा बनता हुआ आगे आने वाले भारत में बनेगा। So thank you so much, God bless.